हाय दोस्तों, मैं हूं आपके साथ yasmeen. स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, बिग बॉस को हमेशा से बायस्ड कहा जाता था। वो इसलिए कहा जाता था क्योंकि Sidharth Shukla को लेकर काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट किया जाता था। सलमान काफ़ी सपोर्ट करते थे Sidharth Shukla को। बिग बॉस के मेकर्स पर आरोप लगाए गए थे, लोगों का आरोप था कि Sidharth Shukla को लेकर बिग बॉस के मेकर्स बायस्ड हैं, Sidharth Shukla ही जीतेगा, चाहे कितना भी वोट कर लो, घर में किसी को भी कितना भी पहचान मिल जाए, लेकिन जीतेगा तो शुक्ला ही। कलर्स का दामाद है शुक्ला, टी कलर्स का बेटा है शुक्ला। तमाम तरह की खबरें चल रही थी Sidharth Shukla को लेकर, लेकिन यहाँ पर जिन्हें अब तक जिन्हें इतना आरोप लगाया गया था, जिनके ऊपर सलमान खान के ऊपर जितना आरोप लगा था कि वो बायस्ड होते हैं, सलमान खान को कुछ कहते नहीं हैं, उनसे बहुत हल्के फुल्के सवाल करते हैं, उन्हें क्लीन चिट दे देते हैं तुरंत में, उनके अंदर इतना ज़्यादा गुस्सा है Sidharth Shukla के अंदर, लेकिन फिर भी सलमान उन्हें घर से अभी तक बाहर क्यों नहीं निकाला? तो कई तरह की चीज़ें हमने देखी थी Sidharth Shukla को लेकर, बहुत सारे चीज़ें ऐसी खबरें चल रही थी। हालांकि उसके बाद भी ट्विटर पर Sidharth Shukla ट्रेंड कर रहे होते थे और उनकी फ़ैन फॉलोइंग भी काफ़ी तगड़ी है, लोग उन्हें काफ़ी पसंद करते हैं। लेकिन यहाँ पर हमने जो देखा अभी कि पूरा का पूरा पाशा ही पलट गया है। अब ऐसा है कि सलमान खान पर जो आरोप लगता था कि बिग बॉस के विनर होंगे Sidharth Shukla, लेकिन जब विनर के नाम की यहाँ पर लिस्ट सामने आई और Sidharth Shukla का नाम नंबर वन पर आ गया और वो उन्हें विनर घोषित किया गया, तो यहाँ पर ऐसी खबरें हैं दोस्तों कि बिग बॉस ने Sidharth Shukla को विनर बता दिया है। तो यहाँ पर सलमान खान मेकर्स पर भड़क गए हैं। अब मेक आप सोच रहे होंगे कि जो इतना सपोर्ट कर रहे थे इतने टाइम से, अब जब लास्ट कुछ घंटा रह गया यहाँ पर शो को ख़त्म होने में, फिनाले के आने में और विनर के नाम को घोषित होने में, तो यहाँ पर Sidharth Shukla का नाम जब विनर के तौर पर आया है तो सलमान मेकर्स के ऊपर क्यों भड़क है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं यहाँ पर कि ऐसा हमारा नहीं, कमाल आर खान का कहना है, जो कि बॉलीवुड को बहुत ही करीब से फॉलो करते हैं, बॉलीवुड प्रोड्यूसर हैं, क्रिटिक हैं कमाल आर खान के आर के। उन्होंने ये बात अपने ट्विटर हैंडल से दी है और उन्होंने बताया है कि सलमान खान विनर का नाम सुनते ही मेकर्स पर भड़क गए हैं कि ऐसा क्यों, और तुरंत ही बिग बॉस के मेकर्स ने इस चीज़ को लेकर एक मीटिंग तय की है। ऐसा कमाल आर खान का कहना है कि अब सल, अब आपको लग रहा होगा यहाँ पर कि सलमान खान क्यों भड़क गए हैं जो इतना सपोर्ट करते थे, लेकिन यहाँ पर ऐसा जो प्रेडिक्शन हमेशा से हमने देखा है कि भविष्यवाणी करते रहते हैं कमाल आर खान, और यहाँ पर भी उन्होंने एक भविष्यवाणी की है इस तरह की, और उन्होंने बताया है कि सलमान खान के साथ ऐसा उन्होंने जो नाराज़गी जाहिर की है Sidharth Shukla के विनर होने पर, तो इस चीज़ के लिए KRK ने बताया है कि एक मीटिंग हुई है, बिग बॉस के मेकर्स ने रखी है। तो इसी के साथ अब खैर देखने वाली बात तो अब यही होगी कि कमाल आर खान का जो भविष्यवाणी जो उन्होंने की है कि Sidharth Shukla विनर होंगे, ये सच होती है या नहीं। और इसके अलावा जो उन्होंने बताया है कि विनर के नाम पर जो भड़क गए सलमान खान और उन्होंने मीटिंग करनी पड़ी है मेकर्स को, मेकर्स के साथ, तो इस चीज़ के लिए जो उन्होंने कहा है ये बात सच है या नहीं है, ये सिर्फ उनका कहना है ऐसा। फ़िलहाल इस बारे में हम तो कुछ नहीं कहेंगे, लेकिन इतना मैं ज़रूर आप लोगों से कहूँगी कि जो अभी वोटिंग लाइंस खुली है बिग बॉस के लिए और लगातार लोग वोट्स कर रहे हैं, आज फ्राइडे तक का वक्त है सभी फैंस के पास अपने अपने फेवरेट कंटेस्टेंट्स को जिताने का। यहाँ पर बिग बॉस ने बता दिया है कि वोटिंग लाइंस खुली है और लगातार आप वोट कर सकते हैं। इसी के साथ मैं बिग बॉस से जुड़ी आप लोगों के पास तमाम खबरें लेकर आऊँगी, लेकिन आप हमें कमेंट में ये ज़रूर बताएं कि आपके हिसाब से विनर कौन होगा इस बार का।